हेलो गाइस, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मारुति सुजुकी की Grand vitara 2023 गाड़ी के बारे में। तो सबसे पहले इसकी इंजन से शुरुआत करते तो, तो हमें कैसा इंजन देखने को मिलता है इस गाड़ी में। तो सबसे पहले बात करें इंजन हमें 1.5 लीटर फोर सिलेंडर चौदह सौ बासठ सीसी का इंजन देखने को मिलता है। ट्रांसमिशन हमें ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही देखने को मिलते हैं। गाड़ी हमें पेट्रोल में ही मिलती है। इसमें हमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, एक तो हमारा हाइब्रिड और एक हमारा माइल्ड हाइब्रिड। तो गाड़ी में हमें एक सौ एक पॉइंट चौंसठ बी एच पी की मैक्स पावर देखने को मिल जाती है
छः हज़ार आरपीएम के साथ।
और एक सौ छत्तीस पॉइंट आठ न्यूटन मीटर मैक्स टॉर्क हमें गाड़ी में देखने को मिलता है।
चौवालीस सौ आरपीएम के साथ।
फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो इसमें हमें 45 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगा और एयर आई माइलेज हमें 21 किलोमीटर पर लीटर की देखने को मिलती है। बी एस सिक्स में गाड़ी देखने को हमें मिलेगी। गाड़ी की डायमेंशंस की बात करें तो लेंथ मिलने वाली हमें तैंतालीस सौ पैंतालीस एम एम की हमें लेंथ गाड़ी में देखने को मिलेगी। सत्रह सौ पचानवे एम एम की हमें गाड़ी की विड्थ देखने को मिलेगी। सोलह सौ पैंतालीस एम एम की हमें गाड़ी की हाइट देखने को मिलेगी और छब्बीस सौ एम एम का व्हील बेस देखने को मिलेगा गाड़ी में हमें। क्रैब वेट की बात करें तो ग्यारह सौ पचास के जी का क्रैब वेट गाड़ी में हमें मिलेगा। ग्रोस वेट की बात करें तो ग्रोस वेट हमें सोलह सौ पैंतालीस के जी का देखने को मिलेगा। बेस मॉडल से ही हमें इस गाड़ी में 17 इंच का wheel size देखने को मिलता है। टायर साइज की बात करें तो दो सौ पंद्रह बटे साठ हमें टायर साइज देखने को मिलता है। तो बेस मॉडल से ही आपको 17 इंच का ग्रैंड विटारा में टायर साइज देखने को मिलता है। टर्निंग रेडियस की बात करें तो हमें 5.4 मीटर का टर्निंग रेडियस देखने को मिलता है। 210 अच्छी खासी भाई, अच्छी खासी ground clearance दे रखी है गाड़ी में 210 एम एम की। बूट स्पेस की बात कर लेते हैं तो बूट स्पेस गाड़ी का हमें 373 लीटर का देखने को मिलता है। अब गाड़ी की सेफ्टी की बात करें तो इसमें हमें दो एयरबैग देखने को मिल जाएंगे। ब्रेक में हमें एबीएस और ईबीएस दोनों ही देखने को मिलते हैं। लुक एंड सिक्योरिटी की बात करें तो इसमें हमें कीलेस एंट्री मिल जाती है। अब गाड़ी के चलते हैं अंदर तो हमें स्टीयरिंग व्हील में टिल्ट और टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट देख दोनों ही देखने को मिल जाते हैं और बॉडी कलर हमें ओ आर वी एम देखने को मिलते हैं। L E D D R L light हमें देखने को मिलेगी फ्रंट में,
हेलोजन हेडलाइट और।
और आप देखोगे गाड़ी में कि भाई इंडिकेटर्स, इंडिकेटर्स तो है ही नहीं, दिख ही नहीं रहे इसमें। या तो हमें L E D D R L दिख रहा है या फिर हमें हेडलाइट दिख रहे हैं। तो आपको ये बात बता दूं कि L E D D R L में ही हमें टर्न इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। जब आप गाड़ी के बैक साइड में आओगे और इस गाड़ी की जब टेल लाइट देखोगे, आपको ये गाड़ी देखते ही पसंद आ जाएगी, क्योंकि गाड़ी की जो टेल लाइट है ना वो अट्रैक्ट करती है गाड़ी की तरफ। अगर हम इसको परचेज करने जाए तो गाड़ी की टेल लाइट आपको अट्रैक्ट करेगी ही करेगी, क्योंकि इतनी प्यारी टेल लाइट है इसकी। और, और इसका फ्रंट लुक भी कोई कम नहीं है, फ्रंट लुक भी बहुत ही आपको अट्रैक्टिव लगने वाला। हाँ, थोड़ा सा as compare to Hyryder आपको फ्रंट लुक में थोड़ा सा आपको ऐसा लगा कि हाँ थोड़ा सा और अच्छा होना चाहिए था, लेकिन फिर भी इसका फ्रंट लुक बहुत अच्छा लगेगा आपको। इंफोटेनमेंट की बात कर लेते हैं। बेस मॉडल में इंफोटेनमेंट दो स्पीकर तो मिलेंगे, लेकिन हमें अगर आप बेस मॉडल ले रहे हैं तो आपके लिए ये गाड़ी value for money होने वाली है। टॉप मॉडल की बात करें प्राइस की, एक अप्रैल के बाद प्राइस रेट में इंक्रीज देखने को मिला है। वो जो टॉप मॉडल पहले आता था बाईस लाख चालीस हज़ार में, तो शायद up and down price rate हो गए होंगे टॉप model में। लेकिन हम क्या करेंगे, हम करेंगे भाई बेस model. बेस model भाई पूरा का पूरा आपको value for money लगेगा। बेस model का प्राइस रेट की बात करें तो आपको ऑन रोड करीब 11-12 लाख या फिर प्राइस में अप एंड डाउन जो भी हुआ होगा एक अप्रैल के बाद, वो आप वो आपको अगर जानना है तो हमें कमेंट कीजिए, ठीक है। चलो वीडियो आगे शुरू करते हैं। तो हाँ, हम कहाँ थे, हम कह रहे थे कि भाई माइल्ड हाइब्रिड और हाइब्रिड देखने को मिलता है। तो ये अगर हाइब्रिड की पूछे तो ये हमारा होता है पेट्रोल प्लस इलेक्ट्रिक। इसकी एयर आई माइलेज हमें ग्रैंड विटारा की हाइब्रिड में 27 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज देखने को मिलती है। वो तो आपके चलाने के ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो एक्सेलरेट करोगे, आप सॉफ्ट करोगे या फिर हार्डली करोगे। अगर आप हाइब्रिड गाड़ी लेने जाओगे तो उसमें आपको सिर्फ सिर्फ ऑटोमेटिक ही ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा और 1490 सीसी का इंजन उसमें आपको देखने को मिलता है। और बूट स्पेस की बात करें तो उसका बूट स्पेस थोड़ा कम हो जाता है, क्योंकि हमारा जो बूट में बैटरी पैक आ जाता है, बैटरी पैक आने की वजह से उसका जो बूट स्पेस है दो सौ पैंसठ लीटर का हो जाता है। तो ये थी Grand vitara 2023 गाड़ी के बारे में डिटेल। अगर I hope आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो गाड़ियों की, बाइकों की, स्कूटी की जो भी आपको जानकारी जाननी है हमें कमेंट भी कर देना, और जानकारी से भरी वीडियो आपके लिए इस चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय मेरे दोस्त।